महा शिवरात्री का आध्यात्मिक और वैज्ञानिक दोनों तरीके से महत्व है शिवरात्री का अर्थ है हर महीने का चौदवा दिन जो कि अमावस्या से एक दिन पहले आता है एक वर्ष में 12-13 शिवरात्रियां होती है इन सभी शिवरात्रियों में से वो शिवरात्री जो फर्वरी मार्च के माग महीने में आती है उसे महा शिवरात्री कहते है ग्रह के उत्तरी गोलार्थ में उस दिन इनसानी सिस्टम में उर्जा स्वाभाविक रूप से उपर की ओर बढ़ती है हर एक जीव अपने भीतर उर्जा को उपर की ओर बढ़ते हुए महसूस करता है इस उपर उठती हुई उर्जा का केवल वो ही प्राणी सही से उपयोग कर सकते हैं जिनकी रीड की हड़ी सीधी है मानव होने का हमारा स्वाभाग्य है कि केवल हम ही एक ऐसी प्रजाती है जिसकी रीड विक्सित होकर सीधी हो गई है अगर आप दूसरी प्रजातियों के विकास की प्रक्रिया को देखें तो आप पाएंगे कि बिना रीड वाले से रीड वाले की तरफ पढ़ना एक महत्वपून कदम था और विकास प्रक्रिया में दूसरा महत्वपून कदम था रीड का आड़ी अवस्था से खड़ी अवस्था में आना मस्तिष्क वास्तव में तभी विक्सित हुआ जब रीड सीधी हुई जैसे कि महाशिवरात्री की रात में उर्जा स्वाभाविक रूप से उपर की ओर बढ़ती है रात भर रीड को सीधी रखने से जबरदस्त लाब होता है यह उनके लिए विशेश रूप से फाइदिमंद है जो खास कर आध्यात्मिक मार्क पर है पर यह उन लोगों के लिए भी महत्वपून है जो पारिवारिक स्थितियों में हैं और साथ ही दुनिया में उन लोगों के लिए भी जो महत्वाकांशी हैं आध्यात्मिक मार्क पर चलने वालों के लिए, योगियों के लिए, ये वो दिन है जब श्रिव अपने भीतर की सभी हलचलों के परे चले गए और पूरी तरह से स्थिर हो गए. इसी दिन, उनकी तीसरी आँख खुल गई और उनका बोध खेल उठा. हम ये कह रहे हैं कि ये दो आखें सिर्फ इंद्रिया हैं. ये आपको आपके आसपास के भौतिक पक्षों को ही दिखा सकती हैं. लेकिन अगर आप इन भौतिक पक्षों का आधार देखना चाहते हैं, अ बोध का वो आयाम जो भौतिक से परे हैं, उसे तीसरी आँख कहते हैं. तो ये वो दिन है, जो आपके तीसरी आँख खोलने या आपके भीतर बोध के गहरे आयाम को उजागर करने की यात्रा को सहज बनाता है. झाल